इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। स्वस्थाहार और नियमित व्यायाम के साथ मधुमे की सभी दवाएं सबसे अच्छा काम करती हैं। आपके रक्ट शरकरा के स्तर को नियंतरत कर रहा है और भविश्य में गंभीर जटलताओं को रोकने में मदद कर रहा है। यह दवा लेते समय अपने चिकित सकद्वारा अनुशन सिताहार और व्यायाम कारिक्रम पर बने रहना महत्वपूर्ण है। आपकी जीवन शैली मधुमे को नियंतरत करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है। इस दवा को लेने के सबसे आम दुश्प्रभावों में दस्त, मतली, उल्टी, पेट खराब, सिरदर्द और गले में खराश शामिल हैं। यदि आप इंसुलिन या सलफनीलियूरिया जैसी आन्य मधुमे की दवाएं भी ले रहे हैं, तो निम्न रक्त शरकरास्तर यानि की हाइपोगलाइसीमिया एक संभावित दुश्प्रभाव है। इसलिए आपको यह जानना होगा कि इसे कैसे पहचाना जाए और इसे कैसे निपता जाए। अभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप सुरक्षित हैं, यह सुनिश्चित करने के लिए ले रही हैं। आपको शराब पीने से बचने की कोशिश करनी चाहिए क्योंकि यह रक्त शरकरा को कम करता है। आपका डॉक्टर उपचार से पहले और उपचार के दौरान आपके गुर्दे के कार्या और रक्त शरकरा के स्तर की जाँच करेगा। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।